मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हैं तो क्या कहा था उन्होंने कि मैं कोई गाड़ी नहीं लूँगा, सरकारी बंगला नहीं लूँगा, ऐशो आराम की ज़िंदगी नहीं जीऊँगा। लेकिन राजमहल घोटाला जो 45 करोड़ रुपए का उन्होंने बनाया और आस पड़ोस के रहने वाले लोगों को जबरन उनके घरों से निकालकर उन्हें अपने हिस्से में मिला लिया, ये घोटाला नहीं है। आतिशी जी को मुख्यमंत्री बनाना ये उनकी मजबूरी है, उन्होंने मजबूरी में मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन निर्णय पर्दे के पीछे रह के केजरीवाल जी लेंगे और आतिशी जो है सिर्फ़ एक कठपुतली के तौर पर काम करेंगी। के कारण और एक और बहुत बड़ा घोटाला है, मंत्रालय घोटाला। आप देखिए एक एक मंत्री, आतिशी जी के पास तेरह मंत्रालय, क्यों भाई? आम आदमी पार्टी में सारे निकम्मे हैं क्या? आम आदमी पार्टी में जितने विधायक हैं वो लायक नहीं है क्या? नालायक हैं जो एक ही व्यक्ति तेरह मंत्रालय लेगा, क्यों लेगा? ये भी एक बहुत बड़ा घोटाला है। जिसको जेल भेजा गया और जिसने इतना अच्छा शिक्षा का मॉडल दिया, पर वो ये नहीं बता रहे कि पूरा देश क्या पूरी दुनिया में ऐसा शिक्षा मंत्री नहीं हुआ जो है तो शिक्षा मंत्री लेकिन शराब नीति तय करता है। आतिशी जी ने भी यही लोगों को डराने का प्रयास किया है। वो अभी डरा रही है लोगों को कि अगर हमारी सरकार नहीं आई तो पानी फ्री नहीं मिलेगा, हमारी सरकार नहीं आई तो बिजली फ्री नहीं मिलेगी, हमारी सरकार नहीं आई तो किराया फ्री नहीं होगा।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं Justice TV India और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं आम जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव चरण सिंह बबरीक जी, जो लगातार हर मुद्दे पे अपनी राय रखते हैं। बबरीक जी, अभी दिल्ली में केजरीवाल का केजरीवाल जी का इस्तीफा होता है और आतिशी जी को जो है वो मुख्यमंत्री नया घोषित कर दिया जाता है दिल्ली का। आप उसको कैसे देख रहे हैं?
केजरीवाल जी का जो इस्तीफा है वो वास्तविकता में एक ढोंग है और उनकी मजबूरी है, क्योंकि वो जेल में इतने लंबे समय रहे। अगर इस्तीफा देना था तो वो जेल जाते वक्त देते, लेकिन जेल जाते वक्त उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया क्योंकि उनके पास सिग्नेचर पावर थी। लेकिन जैसे ही उनकी जमानत होती है, न्यायालय ने उन्हें सशर्त जमानत दी, वे मुख्यमंत्री कार्यालय नहीं जा सकते, किसी भी फाइल को साइन नहीं कर सकते। जब किसी से किसी की सिग्नेचर पावर ही छीन ली तो फिर वो मुख्यमंत्री किस बात का? तो उनके काम नहीं कर पाएँगे तो क्या फायदा मुख्यमंत्री होने का? तो उन्हें लगा कि जब सिग्नेचर ही नहीं कर सकता तो अब इस पावर का मुख्यमंत्री होने का क्या लाभ? तो ये मजबूरी है उनकी और वो इसको अपनी उदारता दिखा रहे हैं, अपनी महानता दिखा रहे हैं कि मैंने जेल से बाहर आते ही इस्तीफा दे दिया। अरे इस्तीफा देने के अलावा उनके पास ऑप्शन ही क्या बचा है? उनके पास कोई विकल्प नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। और आतिशी जी को मुख्यमंत्री बनाना ये उनकी मजबूरी है, उन्होंने मजबूरी में मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन निर्णय पर्दे के पीछे रह के केजरीवाल जी लेंगे और आतिशी जो है सिर्फ एक कठपुतली के तौर पर काम करेंगी। अभी हाल ही में उनके जो कई बयान है वो देखिए, उन्होंने मुख्यमंत्री की शपथ लेते ही जो बयान दिया, उन्होंने बयान दिया कि हमारा सबसे पहला मकसद केजरीवाल जी को जनता की अदालत में क्लीन चिट दिलाना है। यानी जनता के सरोकार, जो जनता के मुद्दे हैं उनसे उनका कोई सरोकार नहीं है। उनका पहला जो प्रथम मकसद है वो है केजरीवाल जी, उनको निर्दोष साबित करना। जनता के मुद्दों से उनको कोई लेना देना नहीं, केजरीवाल जी से लेना देना है। तो फ़िलहाल तो आतिशी जी जो है वो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद जो है वो केजरीवाल जी का जाप कर रही हैं और वो आने वाले समय में उन्हीं का जाप करती रहेंगी, ऐसा मुझे लगता है।
लेकिन ईमानदार छवि है केजरीवाल जी की और फिर इतने सारे आरोप घोटालों के, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, अगर ईमानदार थे तो फिर इतने दिन क्यों रखा गया जेल में? वो ईमानदार नहीं है। ईमानदार अभी तो वो केवल शराब घोटाले में अंदर गए हैं। अगर पूरी तरीके से जाँच हो तो उन्होंने बहुत सारे घोटाले किए हैं। उनका शराब घोटाला प्रमुखता से सामने आ गया, उस पर जाँच बैठ गई। इसके अलावा आप उनका जल घोटाला देखिए, शराब घोटाला है, जल घोटाला है, शिक्षा घोटाला है, उनका जो बसें खरीदी गई उसमें परिवहन घोटाला है और कई साले कई सारे जो है उन्होंने घोटाले किए हैं। अगर इन सब पर जाँच हो तो वो आप पाएँगे कि ये बहुत बड़े झूठे, सिर्फ़ इन्होंने चेहरा जो है, क्या आरोप लगा रहे हैं?
लेकिन वो तो आरोप लगा रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं भाई जो ये तमाम जो है विपक्ष मुझे फंसाना चाह रहा है और हमारी छवि खराब करना चाह रहा है।
नहीं, छवि तो उन्होंने खुद खराब की है, छवि तो उन्होंने खुद खराब की है। जब वो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हैं तो क्या कहा था उन्होंने कि मैं कोई गाड़ी नहीं लूँगा, सरकारी बंगला नहीं लूँगा, ऐशो आराम की ज़िंदगी नहीं जीऊँगा। लेकिन राजमहल घोटाला जो 45 करोड़ रुपए का उन्होंने बनाया और आस पड़ोस के रहने वाले लोगों को जबरन उनके घरों से निकालकर उन्हें अपने हिस्से में मिला लिया, ये घोटाला नहीं है? तो शक तो होगा ही होगा, आरोप बिल्कुल सही है उन पर। और ये सरकार ऐसी है जिसने इतने बड़े बड़े घोटाले किए। अब आप देखिए, मुख्यमंत्री जी तो ये भी कह रहे हैं कि दुनिया में, पूरे देश में ऐसा शिक्षा मंत्री नहीं हुआ जिसको जेल भेजा गया और जिसने इतना अच्छा शिक्षा का मॉडल दिया। पर वो ये नहीं बता रहे कि पूरा देश क्या पूरी दुनिया में ऐसा शिक्षा मंत्री नहीं हुआ जो है तो शिक्षा मंत्री लेकिन शराब नीति तय करता है। है शिक्षा मंत्री लेकिन शराब की नीति वो बनाता है और उसमें पकड़ा जाता है। तो ऐसा पूरी दुनिया में कोई शिक्षा मंत्री नहीं हुआ। केजरीवाल जी कोरा झूठ बोलते हैं और अब जो केजरीवाल जी छूटे हैं वो भाजपा की मेहरबानी पे छूटे हैं। हरियाणा के चुनाव को देख के कि चुनाव अगर केजरीवाल नहीं होता है, नहीं छूटते हैं तो हो सकता है कि वोटों का ध्रुवीकरण कांग्रेस की तरफ़ हो जाए और बीजेपी हाशिए पर चली जाए, हार जाए, उनकी सीटें फंस जाएँ। इसलिए भाजपा की मेहरबानी पर केजरीवाल जी आए हैं। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से केजरीवाल जी भाजपा के लिए काम कर रहे हैं। ये दोनों पार्टियाँ ही जो हैं जन विरोधी कार्य करने में बड़ी माहिर हैं।
लेकिन दिल्ली सरकार के काम को आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि दिल्ली सरकार लगातार जो है लगातार जो है वो दावे करती रही है कि हमने स्कूल अच्छे बना दिए, हॉस्पिटल अच्छे बना दिए, लोगों के आने जाने के जो साधन है उनको फ्री कर दिया, बिजली पानी फ्री दे दी। तो आप उनके केजरीवाल सरकार के कामों को आप कैसे देख रहे हैं?
जी हाँ, जो बात आप कह रहे हैं, अभी आतिशी जी ने भी यही लोगों को डराने का प्रयास किया है। वो अभी डरा रही है लोगों को कि अगर हमारी सरकार नहीं आई तो पानी फ्री नहीं मिलेगा, हमारी सरकार नहीं आई तो बिजली फ्री नहीं मिलेगी, हमारी सरकार नहीं आई तो किराया फ्री नहीं होगा। लेकिन इन्होंने ये काम करके सरकार का सरकार की छवि को खराब किया है और जनता को जो है वो धोखा दिया है। आप देखिए कि सड़कों में, सड़कों की जो हालत है, कुछ चंद मुख्यमंत्री के इलाके को छोड़ दीजिए आप, एनडीएमसी के इलाके को छोड़ दीजिए, बाकी इलाकों को आप सड़कों की हालत देखिए, सड़कों की बद से बदतर हालत है।
जल भराव की समस्या जगह जगह है, जरा सी बरसात होती है पॉश एरियो में भी पानी भर जाता है और कितने ही अंडरपास ऐसे हैं जहाँ पर लोगों की मौतें हो गई हैं। क्या ये घोटाले नहीं है? क्या ये इनके अच्छे काम है? इसके अलावा आप देखिए यमुना गंदी है, यमुना को साफ करने का इन्होंने वादा किया था, क्या यमुना साफ हो पाई? आप देखिए हवा बिल्कुल गंदी है, हवा यहाँ का जो जब भी चेक की जाती है हवा जो है बिल्कुल गंदी है। ट्रैफिक का बुरा हाल है, ट्रैफिक में जगह जगह जाम, जगह जगह समस्याएं हैं। इसके अलावा आप देखिए कूड़े के ढेर, जगह मेट्रो के नीचे आप चले जाइए, आप द्वारका मोड़ से और आप उत्तम नगर तक चले जाइए, मेट्रो के नीचे कूड़े के ढेर हैं। और आप यहाँ डाबरी मोड़ की तरफ जाइए, आप उत्तम नगर से डाबरी मोड़ की तरफ जाइए, इनके जो ऋषि हैं, क्या नाम है, विधायक, उनका क्षेत्र हैगा राजेश ऋषि, जाके देखिए अंबार लगा हुआ है कूड़ों का, बदबू के मारे आपसे निकला नहीं जाएगा। इसके अलावा आप जाके देखिए जो मोहल्ला क्लिनिक है, मैं बहुत सारी जगह मोहल्ला क्लिनिकों में गया हूं, मोहल्ला क्लिनिक नशेड़ियों और जानवरों के आरामगाह बने हुए हैं। सिर्फ चंद सिसोदिया जी के इलाके में मोहल्ला, मोहल्ला क्लिनिक अच्छे हैं, केजरीवाल जी के इलाके में मोहल्ला क्लिनिक अच्छे हैं, लेकिन पूरी दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिकों की बद से बदतर हालत है। कोई लाभ समाज को जो है उसका नहीं मिल रहा है। आप इन्होंने कहा था ठेकेदारी प्रथा, ठेकेदारी प्रथा समाप्त हो गई, ये इनका अच्छा काम है, झूठ बोल के आए और इन्होंने समाज के साथ में धोखा किया। आप हॉस्पिटलों में जाइए, ठेकेदारी है, आप एनडीएमसी में जाइए, नगर पालिकाओं में जाइए, ठेकेदारी है। और ठेकेदारी इतनी चरम सीमा पर है कि ठेकेदार लोगों को नौकरी देने के नाम पे पैसे ले रहे हैं और साल भर के बाद उनसे फिर पैसों की डिमांड कर देते हैं। जितने भी सिक्योरिटी गार्ड हैं, सफाई कर्मचारी हैं, पैरामेडिकल स्टाफ जो है ठेकेदारी पे, उन सब का बहुत बुरा हाल है, बहुत ज्यादा शोषण हैगा और कोई सुनवाई नहीं है उनकी। महिला सुरक्षा के मामले में दिल्ली में कितनी घटना हो चुकी है आप अच्छी तरह देखते हैं, समाचार देखिए, सोशल मीडिया को देखिए। क्या ये सरकार की जो है अच्छी नीति है? क्या ये इनके अच्छे काम है? आप ही तय कीजिए। और ई रिक्शा लेके, ई रिक्शा की जो मजदूरी से अपना पेट भरने वाले लोग हैं, इनकी कोई ई रिक्शा पर नीति नहीं है। जहां पास हो जाते हैं वो लाखों की संख्या में पास हो जाते हैं, फिर उनको पकड़ पकड़ के बंद करना शुरू कर देते हैं। वो लोग कर्जमंद हो जाते हैं बेचारे गरीब लोग, फिर उनको कर्जमंद करते हैं। पहले बेइंतहाशा पास कर देंगे, फिर कहेंगे ट्रैफिक की समस्या हो गई, फिर उनको पकड़ पकड़ के बंद करना शुरू कर देंगे। तो ये सरकार सिर्फ पैसे कमाने पे लगी हुई है, चाहे वो शराब नीति के कारण हो, चाहे वो घोटालों के कारण हो। और एक और बहुत बड़ा घोटाला है, मंत्रालय घोटाला। आप देखिए एक एक मंत्री, आतिशी जी के पास तेरह मंत्रालय, क्यों भाई? आम आदमी पार्टी में सारे निकम्मे हैं क्या? आम आदमी पार्टी में जितने विधायक हैं वो लायक नहीं है क्या? नालायक हैं जो एक ही व्यक्ति तेरह मंत्रालय लेगा, क्यों लेगा? ये भी एक बहुत बड़ा घोटाला है, क्योंकि ये उसमें भी घोटाला करते हैं। इसके बाद आप देखिए आतिशी जी के पास तेरह, सौरभ भारद्वाज जी के पास आठ घोटाले हैं, मंत्रालय हैं, मुकेश अहलावत के पास पांच, गोपाल राय के पास तीन, इमरान हुसैन के पास जो है दो। ये क्या है? बाकी विधायक क्या कर रहे हैं? किस लिए विधायक बनाया? इतने सारे मंत्रालय और चंद पांच छह लोगों के पास। ये भी बहुत बड़ा घोटाला है और जनता को इसे समझना होगा और जनता समझ रही है और इनको इस चुनाव में जवाब देने वाली है जनता। और स्कूलों की जो आप हालत कह रहे हैं, स्कूल बहुत अच्छे बनाए हैं, स्कूलों की दीवारें अच्छा होने से कुछ नहीं होता, उसमें पठन पाठन का कार्यक्रम होना चाहिए। इनके पास शिक्षक नहीं है, गेस्ट टीचर हैं, उनकी तनख्वाहें ये टाइम पर नहीं देते। रोडवेज में जो इन्होंने कंडक्टर लगाए हुए हैं, डीटीसी में जो कंडक्टर लगे हुए हैं, उनकी तनख्वाहें टाइम पे नहीं आती हैं, उनको पक्का नहीं किया इन्होंने, उनसे वादा किया था लेकिन उनको पक्का नहीं कर रहे हैं। तो आप ये मानिए कि ये सरकार केवल झूठ बोलने वाली सरकार है, धोखेबाज सरकार है और इससे बड़ा झूठ बोलने वाली सरकार अभी तक नहीं आई है।
तो बबरीक जी, सवाल फिर खड़ा होता है ना कि आम जनशक्ति पार्टी की क्या योजना है दिल्ली के लिए?
आम जनशक्ति पार्टी जितने मैंने मुद्दे गिनवाए, जो आम आदमी पार्टी ने, केजरीवाल की सरकार ने जो मुद्दे छोड़ दिए हैं, जो हाशिए पर धकेल दिए हैं, वो जनता के उन मुद्दों को लेकर आम जनशक्ति पार्टी मैदान में है। हम जगह जगह लोगों को जागरूक करने के लिए जा रहे हैं, आम जन जनशक्ति पार्टी से लोगों को जुड़ रहे हैं और इन तमाम मुद्दों पर आम जनशक्ति पार्टी गंभीरता से काम करने के लिए तत्पर है और हम लोगों को जागरूक करके ये उनसे आग्रह करेंगे कि वो आम आदमी पार्टी के विरोध में खड़ी हो और इनको जवाब दे जो इन्होंने जनता के साथ में धोखा किया है। तो मैं जनता से आह्वान करूंगा कि आम जनशक्ति पार्टी से वो जुड़े, आए और हम ये भी चाहते हैं कि लोग इससे जुड़ के इनके खिलाफ एक बिगुल बजाएं, चुनाव लड़ें। हम लोगों के साथ हैं इन मुद्दों को लेकर।